तो एक तरफ है ड्रिप गोकु जिसने वानबे बोल्ट टोरे बोल्ट हाजून फेदर इंद अगस्ता को एक ही परस्टन पावर के सा थड़ा रखा है और दूसरी तरफ है गोड़ फ्यूजन गोकु इस बार गोकु ने जो लोग उसका ही मूवी देखने आयते हॉल में उनके शूरू करते हैं लेकर प्रभु का नाम में हुसायओN जिसका नहीं है कोई काम ड्रिफ कोकु के पास अपना टांसप्रमेशन है जैसे ड्रीप posts ब्लू comments आंस्टिंड मास्टर आलठिन ट्रीपटिप्सिंटिंट को कोपने ड्रीप एंलटरिंस के साथ सारे ही Omnipotent भींग को One authority के साथ हडा रखाई जो कि उसका सेकेंड मोस्त फार्फुल टांस्फॉरमेशन है तो कोकु अपने वान परसेंट पाउर के साथ इतने सारे ओमनी पॉर्टेंट करेक्टर को हरा रखा है ना जैसे वानवेबल हाजून प्रेजेंज अकूटो साइज दा क्रियेटर तो ड्रिप कोकु को इतना जादा पाउरफुल बना दिया गया है कि उसका कोई सेंसी नहीं बनता तो अब हम लोग बात करते हैं गोड फ्यूजन गोकु की गोकु जब गोड ब्रोली के साथ फाइट कर रहा था गोड ब्रोली उसे धोबी के कुट्पी के तरह माल रहा था और उसके बाद गोकु दे फ्यूक्शन पैनल को भी ब्रेक कर दिया वो स्क्रीन से बहां निकल कर पाब्लिक के साथ ही फ्यूजन कर लिया उसके बाद बोगोड ब्रोली का बैंट बजा धी और उसके बाद बनी का में में से गोड ब्रोली का डिफेंस और उसका अस्थिश्च बे में कौन पारफुल है तो दोनों की पाई के वीज में थोड़ा बहुत सिमिलरिटी है और दोनों पारफुल है जब दोनों अपने पाईफुल फर्म में होगे बताना मुश्किल्स के कौन जी्छीते पर गोकु अगर अपना मास्टर ड्रीप आल्टर इंस्टिंट में चला जाता है जो कि बियॉंड ओमनी पोटन बताया गया है मतलब तब तो गोकु ड्रीप का ही जीत होगा पर वो अभी तक इस फॉर्म में गया नहीं है तो इस बारे में बात करने का कोई मतलब नहीं है और स गोकु तब नौर्मल हो जाएगा और उसी बैग ड्रीप गोकु से हडा देगा इसे तरके वीडियो के लिए स्क्रीन पाने बाले वीडियो को क्लिक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो